Assalamu alaikum everyone, welcome to my channel. On this channel I share how to guides and online earning methods. तो आज हम लोग जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है Instagram monetization in pakistan. क्या इंस्टाग्राम ने पाकिस्तान में मोनेटाइजेशन इनेबल कर दी है, और अगर हाँ तो कौन-कौन से तरीके हैं जिससे हम लोग इंस्टाग्राम के थ्रू अर्न कर सकते हैं, और इसके अलावा कौन-कौन सी गाइडलाइंस हैं जिनको फॉलो करना ज़रूरी है अगर हम इंस्टाग्राम से अर्न करना चाहते हैं तो। तो आज की वीडियो में हम, हम लोग ये सब बातें डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल ये मेरा आप एक पेज देख रहे हैं इंस्टाग्राम का, जहाँ पर उन्होंने लिखा है you are eligible for monetization. मैं इस टाइम पाकिस्तान पंजाब में हूँ और मैं मोनेटाइजेशन के लिए एलिजिबल हूँ। अब अगर हम लोग बात करें इनकी कम्युनिटी गाइडलाइंस की कि किस बेसिस पर आप लोग मोनेटाइजेशन के लिए इनेबल हो सकते हैं, एलिजिबल हो सकते हैं, तो उसमें ये आ जाता है कि आप लोगों का जो कंटेंट है वो आप लोगों ने खुद क्रिएट किया हो। रील्स पे बेसिकली मोनेटाइजेशन होती है, लेकिन पाकिस्तान में अभी रील्स मोनेटाइजेशन या आईजीटीवी एड्स मोनेटाइजेशन अवेलेबल नहीं है। सिर्फ़ और सिर्फ आप लोग ब्रांडेड कंटेंट के थ्रू, थ्रू मोनेटाइजेशन अपनी इनेबल करवा सकते हैं। अगर आप लोग देखना चाहते हैं कि आप मोनेटाइजेशन के लिए एलिजिबल हैं या नहीं है, तो वो हम आपको दिखा देते हैं। ये देखें, ये मेरा एक प्रोफेशनल अकाउंट है, ठीक है, बिजनेस अकाउंट है। अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर एक ऑप्शन है प्रोफेशनल डैशबोर्ड, इसके ऊपर अगर हम लोग क्लिक करें तो आपके सब सारे एनालिटिक्स भी आ जाते हैं, आपके अकाउंट की ग्रोथ की सारी की सारी हिस्ट्री आ जाती है। और इसमें अगर हम लोग टूल्स का देखें तो यहाँ पर एक ऑप्शन है ब्रांडेड कंटेंट, इसके ऊपर हम लोग क्लिक करेंगे। हाँ जी, अब ब्रांडेड कंटेंट में आप देख सकते हैं स्टेटस आ जाता है, और स्टेटस में उन्होंने कहा monetization status, you are eligible for monetization, क्या अब आप मोनेटाइजेशन टूल्स को यूज़ कर सकते हैं। इंस्टाग्राम के मोनेटाइजेशन टूल्स कौन-कौन से हैं, उसमें अगर हम लोग बात करें तो इसमें सबसे पहले तो ये आ जाता है, अ, पाकिस्तान में फ़िलहाल जो ऑप्शंस अवेलेबल हैं उसमें ये आ जाता है कि आप पेड पार्टनरशिप लेबल यूज़ कर सकते हैं, इसके अलावा एड्स के थ्रू कर सकते हैं, ठीक है। और अगर हम लोग बैक पे जाएं तो ये देखें उन्होंने कहा है पेड पार्टनरशिप लेबल, मीन के जो आपने काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंसर्स की वीडियो देखी होगी उन्होंने बोला होगा पेड पार्टनरशिप विद, मीन्स कोई ना कोई उन्होंने ब्रांड के साथ किया हो तो उसके थ्रू आप अर्न कर सकते हैं। अगर हम लोग इंडिया की बात करें तो इंडिया में ये होता है कि अब इंडिया के मोनेटाइजेशन में उन्होंने रील्स पे ऐड शो कर दिए हैं। जैसे मैं अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ मेरी प्रोफाइल में काफ़ी सारी रील्स हैं, ठीक है, थर्टी वन के जिनकी रीच है, फोर्टी सेवन पॉइंट थ्री के है। अब इसके ऊपर मोनेटाइजेशन होती है, आपकी जब रील्स प्ले होती हैं तो उसमें आपकी जब रील्स प्ले होती हैं तो उसमें आपको कोई ना कोई ऐड वो दिखाता है, मोनेटाइजेशन डिस्प्ले करता है, जिसके आपको पैसे मिलते हैं। लेकिन पाकिस्तान में अभी रील्स मोनेटाइजेशन अवेलेबल नहीं हुई है। अब मैं आपको अपना एक दूसरा अकाउंट दिखाती हूँ जहाँ पर मैंने अभी इसको इनेबल नहीं किया है, उसके बारे में हम लोग बात करते हैं, ठीक है।
ये मेरा एक दूसरा अकाउंट है जिसको मैंने अभी कुछ अर्सा पहले मींस वन और टू मंथ्स अगो मैंने स्टार्ट किया। इसके ऊपर मैंने अभी तक ज़्यादा पोस्ट्स वगैरह अपलोड नहीं की हैं, लेकिन अगर आप देखें तो इसका अकाउंट्स रीच फोर थर्टीन के है, ठीक है। अब हम लोग इसमें चेक करते हैं कि क्या हमारा मोनेटाइजेशन हम लोग एलिजिबल हैं या नहीं है। अब हम लोग इधर नीचे योर टूल्स पर आएंगे तो हम लोगों ने जाना है ब्रांडेड कंटेंट। ब्रांडेड कंटेंट में हम लोग आएंगे स्टेटस पे, ठीक है। स्टेटस पे हम लोगों ने क्लिक किया, वो कह रहे हैं you are eligible to use branded content tools. ये तो उन्होंने बता दिया कि आप ब्रांडेड कंटेंट टूल्स के लिए एलिजिबल हैं, लेकिन अब हम उन्होंने ये जैसे मैंने आप लोगों को पहले अकाउंट में दिखाया था कि एक हमारे पास ऑप्शन आ रही थी, ठीक है, वो वाली ऑप्शन इस वाले अकाउंट में नहीं आ रही। अब अगर हम लोग एक दफ़ा इनको रिव्यू कर लेते हैं कि कौन कौन सी चीज़ें हम लोगों को जहन में रखनी है अगर हम लोगों ने अपनी एलिजिबिलिटी को मेंटेन रखना है मोनेटाइजेशन के लिए, ताकि जैसे ही एड्स रील्स पे एड्स का ऑप्शन पाकिस्तान में आए तो हम लोग उससे फ़ायदा उठा सके, जैसे कि इंडियंस काफ़ी ज़्यादा उससे फ़ायदा उठा रहे हैं और उससे अर्निंग भी कर रहे हैं डॉलर्स में। Tips to maintain eligibility, dos and don'ts का उन्होंने बताया। डूज में stay up to date on Instagram community guidelines, आपने इंस्टाग्राम कम्युनिटी गाइडलाइंस को वायलेशन नहीं करनी है। उसके अलावा उन्होंने बोला only share content you created and which you have the rights to use. Mean कि आप लोगों ने कोई भी कंटेंट ऐसा यूज़ करना है जो आपने खुद बनाया है। जैसे हम लोग यूट्यूब की बात करते हैं कि उसके ऊपर कोई कॉपीराइट नहीं आना चाहिए, इसी तरीके से हम लोगों ने इंस्टाग्राम पे भी करना है कि हम लोगों ने कॉपीराइटेड कंटेंट यूज़ नहीं करना। हाँ, अगर आप यूज़ करें तो उसमें अपनी वैल्यू ऐड करें, उसको एडिट करें, उसके ऊपर वॉइस ओवर करें, किसी ना किसी तरीके से आपकी वैल्यू उसमें एडिट होनी चाहिए। उसकी एग्जांपल मैं आपको बाद में दिखाती हूँ। Maintain and establish presence for your account, जैसे ये यहाँ पर लिखा हुआ है, मीन्स कि आपने प्रेजेंस रखनी है अपने अकाउंट में, एक्टिविटी रखनी है, आपने उसको बिल्कुल डेड नहीं कर देना कि आपने एक रील डाली है उसके बाद आप भूल गए और फिर आप दस पंद्रह दिनों के बाद डाल रहे हैं, ठीक है। डोंट के अब डोंट अब हम लोग देख लेते हैं कि कौन सी चीज़ें हम लोगों ने अपने अकाउंट में नहीं करनी। Don't post content you didn't create और don't have the rights to use, वही मैंने कॉपीराइट वाली बात की। Don't post content that should be considered false, misleading और ओवरली सेंसेशनल, कि आप लोगों ने कोई भी रूमर्स वाला कंटेंट जैसे वायरल हो जाती है कोई भी चीज़ लेकिन वो होती गलत है तो वो आप लोगों ने ऐसी कोई चीज़ शेयर नहीं करनी। Don't share content in ways that compromise quality for viral distribution, कि आपकी क्वालिटी ख़राब हो रही है आपके कंटेंट की लेकिन आपने सिर्फ इसलिए शेयर किया है कि वो वायरल हो जाए, तो ऐसा आपने नहीं करना। अब हम लोग ये सारा हम लोगों ने पढ़ लिया, अब हम लोग जाते हैं इनेबल पर।
You can now use branded content tools, हम लोगों ने इनेबल किया तो उन्होंने कहा you can now use branded content tools, ये हमारे पास आ गया। अब उन्होंने कहा नेक्स्ट स्टेप्स कौन से हो सकते हैं। क्रिएटर सेटिंग्स में आप लोग ऐड ब्रांड पार्टनर्स कर सकते हैं, वही जो मैंने कहा ब्रांड के साथ आप कोलैबोरेट करते हैं और पेड पार्टनरशिप वगैरह कर लेते हैं, ठीक है। और share branded content with a paid partnership label brand partners you have approval from will appear in the label, ठीक है। अब हम लोग इसको डन कर देते हैं। You are eligible to use branded content tools, ये हमारे पास आ गया। अब आप लोगों ने जैसे कि देखा है कि हम लोगों ने उसके लिए अप्लाई कर दिया था। अब यही वाला वो वाला अकाउंट मैंने खोला हुआ है जिस पे हम लोगों ने अप्लाई किया। ये देखिए मैं आप लोगों को दिखा दूँ, यही वाला अकाउंट हम लोगों ने खोला है। अब हमारे पास वही ऑप्शंस आने लग गए हैं जो हमारे पास पहले वाले अकाउंट से आ रहे थे, ब्रांडेड कंटेंट। अब हम इसके ऊपर क्लिक करें, अब हमारा स्टेटस चेंज हो गया, एलिजिबल आ गया और यहाँ पर you are eligible for monetization, ठीक है। अब हम लोग इसके लिए एलिजिबल हो गए हैं। आप पेड पार्टनरशिप के थ्रू भी ब्रांड्स के साथ अर्न कर सकते हैं, कोलैबोरेशन के थ्रू भी कर सकते हैं, या फिर आप वेट करें कि रील्स हमारी monetization pakistan में आ जाए तो फिर आप हर रील्स के हिसाब से उसके व्यूज़ के हिसाब से अर्न कर सकते हैं जब उसमें ऐड डिस्प्ले होगी। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। और अगर आपका कोई भी इंस्टाग्राम से रिलेटेड या किसी भी और सोशल मीडिया से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है कि आप अपने अकाउंट की रीच कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं, आप अपने फॉलोअर्स कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं, तो आप प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं आप लोगों को ज़रूर गाइड करूँगी। इसके अलावा चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि कोई भी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो आ रही है आपकी Instagram Monetization के रिलेटेड कि जैसे ही Instagram Monetization रील्स पर अवेलेबल होगी मैं फ़ौरन आप लोगों के साथ वो न्यूज़ भी शेयर करूँगी। तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया होगा तो आपको वो न्यूज़ फ़ौरन मिल जाएगी, ठीक है। और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। कोई भी क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Bye bye.